वेलकम टू ख्रीसी वाल बजार से एक अच्छा सा बैल खरीदा और घर वापस लोटने लगे रास्ते में उन्हें भूक लगी और उन्होंने उन तीन रोटियों को खाना चाहा वो एक कुए के पास रुके और उसके पानी से अपने हाथ पैर धोए फिर शिवाय ने वो तीन रोटियां खाने के लिए निकाली पिताजी मुझे जादा भूक नहीं है मैं एक ही खाऊंगा आप दो खाईए ये सुनकर उस कुए में रहने वाली तीन भूतियों को लगा कि उन्हें खाने की बात हो रही है वो डर गई और कुए से बाहर आ गई बीर समझ गया कि उनकी बाते सुनकर वो चुड़ैले उनसे डर गई है उनके डर का फैदा उठाते हुए उसने उन्हें और डराया अगर तुम हमारे साथ आओ और हम जो कहें वो काम करके दो तो हम तुम्हें रुकसान नहीं पहुचाएंगे बरना खा जाएंगे बीर की बात सुनकर अपनी जान बचते देख वो चुड़ैले बोली तुम जो कहोगे हम वो करेंगे तब बीर और उसका बेटा शिवाए उन चुड़ैलों के साथ अपने घर पहुचे फिर उन्होंने उन चुड़ैलों से धेर सारा काम करवाना शुरू कर दिया ये चुड़ैले जहां यहां पर इतना संघर्श कर रही थी एक और चुड़ैल उनसे मिलने उसकुए के पास पहुची लेकिन उस चुड़ैल को वहां पर अपनी दोस चुड़ैले नहीं दिखी और उसे पता चला कि कोई दो आदमी उन्हें अपने साथ लेकर चले गए हैं फिर ये नई चुड़ैल उनकी खोज में इधर उधर घूमती हुई बीर के घर पहुची गौशाला में तीनों को काम करते देख उसे बड़ा दुख हुआ और उसने कहा तो वह चुड़ैले रोती हुई बोली उनको रोते देख चुड़ैल बोली तुम लोग चिंता मत करो मैं उन दोनों को अच्छा सबक सिखाऊंगी तभी गौशाला में बीर और उसका बेटा शिवाय आये नए बैल को देख कर बीर बोला शिवाय ये नया वाला कुछ स्वस्त नहीं लगता इसकी बिमारी दूर करने के लिए हमेंसे जलती हुई सलाख से जलाना पड़ेगा नए चुड़ैल को लगा कि उसी के बारे में बात हो रही है वो तुरंट उसके कदमों में गिर पड़ी नहीं नहीं मुझे जलती हुई सलाख से नहा जलाना मैं वो सारे काम करूंगी जो ये चुड़ैले कर रही है मुझे मत जलाओ बीर सारी बात समझ गया और खुश हुआ कि उन तीन चुड़ैलों के साथ एक और नहीं चुड़ैल आ गई है और बोला ठीक है नहीं जलाओंगा तुमें लेकिन मैं जो कहूंगा वो करना होगा चुड़ैल दरकर बोली तुम जो कुछ भी कहोगे मैं सब करूंगी ये तीन चुड़ैले सिर्फ उठाकर वहां से कपास ले आती है अब मैं चाहता हूँ कि तुम लोग उसे अच्छी तरह धुनो और फिर मुझे ला कर दू बिल्कुल आज से आपको धुना हुआ एकदम शुद्ध और मुलायम का पास मिलेगा पिता और बेटे ने उन्हें फिर धमकाया सारा काम अच्छे से करो जब पिता और बेटा वहां से चले गए तो वो बाकी तीन चुडैले उस नई चुडैल पर खुब चल लाएं ये था तुमारा उनर एक दम फाल तू बड़े घमन चे कहा था तुम ने हमें इस घर से निचाट दिलाओगी अब हमारे साथ तुम भी गुलामी करोगी और हमारे लिए का पास दुनने का एक काम और बढ़ा दिया